हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि किसी फोटो को हमेशा के लिए डिलीट कैसे करें पर्मनेंट डिलीट कैसे करें तो गाइस अगर आप गैलरी से डिलीट करना चाते हैं तो गैलरी से भी कर सकते हैं अगर फाइल से करना चाते हैं तो फाइल से भी फोटो क हम ऐसा के लिए डिलीट कर सकते ही तो शरी सबसे पहले हम गैलरी से बताते हैं आपको तो गैलरी को ओपन करना है यहाँ पर आते हैं देखिए यहाँ पर कुछ फोटो हैं तो इस फोल्डर में हम चलते हैं आपको भी यही करना है जहां से फोटो डिलीट करना कर सकते हैं अगर आप दोनों को प्योग करते हैं गैलरी और फाइल का तो दोनों में से किसी से भी डिलीट कर सकते हैं तो सेलेट करने के बाद डिलीट पे क्लिक करना है डिलीट कर देना है देखिए दो फोटो बचा है बैक आते हैं नीचे देखेंगे आपको री सेंटली डि option मिल जाएगा इस पर क्लिक करना है सभी को यहां से सेलेक्ट कर लेते हैं अब यहां पर permanent delete का एक option है इस पर क्लिक करके permanent delete कर देना है आपके phone से हमेशा के लिए photo delete हो जाएगा अब अगर आप gallery का उप्योग नहीं करते हैं या फिर अगर ऐसा option नहीं आ रहा है आपके phone में तो फिर आप क्या करना अपने file को open करना जैसे open करेंगे यहां पर सभी photo आ जाएंगे आप अपने देखिए में औरी card में या internal storage में भी जाकर delete कर सकते हैं तो यहां से दो फोटो हम select कर लेते हैं दो देखिए यहां से हड़ चुका है अब क्या करना है आपको ऊपर three line का option है इस पर क्लिक करना है अब यहां पर आपको एक trace का option मिलेगा इस trace वाले option पर आपको क्लिक कर देना है यहां पर देखिए सभी photo रहेंगे all item पर क्लिक कर देंगे सबी雅आ फोटो हो जाएंगे अब नीचे delete का option है इस पर क्लिक करना है फिर यहां पर देखिये लिखा हुआ डिलीट इतना रहेगा उतना लिखा रहेगा और permanently लिखा रहेगा तो delete पर क्लिक कर देना है इस तरीके से permanently delete हो जाएगा देखिए फोटो यहां से delete हो चुका है गैलरी को open करके दिखाते हैं देखिए यहां पर भी नई सो कर रहा है इस तरीके से आप हमेशा के लिए delete कर सकते हैं तो आज की डूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू